Optical instruments में Dehlis को खमरोग पडने जा रहे हैं दूरदर्शी दूरदर्शी के आई टेलियस को। इसका Olis परकास ये वह जिश्का उपियक गुरस दिस्टिश कूस्पाश को इसके देख्में के रिखने के जाते हैं वैसा प्रकास ये अंत्रे जो प्रकास का अप्वर्थन के सिधान परधारित है या वैसा दूर्दर्सी जो प्रकास का अप्वर्थन के सिधान परधारित है उसे अप्वर्थन परधारित है उसे अप्वर्थन परधारित है उसे अप्वर्थन दूर्दर्सी कहते हैं और रि जानते हैं आस्ट तरम फ्रकाल गों. वाइसा प्रकाल प्रकाल संथी जिसका उपैवोग 12-th इसी रश्तू कस्पर रूप से देखने हम किया जाता है। जिसका उप्योग होग प्रकाल ओची रश्तू का इसा दख है। इस पीगर को गहर से देखिए, यह आपका object lens है, और यह आपका यहाँ पर eye lens है, object lens बड़ा है, देखें जो focal length and aperture इसका बड़ा है, इसका focal length and aperture छोटा है, क्योंकि इसका view जो होता है, render view बड़ा होता है, parallel beam of flight दूर है बस्तु तो parallel beam of flight आएगी, तो यह परकास किरन यह आप वर आपको ना, eye lens यह अपर कंगे बाद, finally mirror even beyond बनार, हाँ डी जे net 설 के लिए फ्रति मेंक दूरा मने कोड़ बीटा है, और net 설 के लिए वस्ता दूरा मने कोड़ कोड़ कोन alpha है, ओ और यह के बीच के दूरी को नाली कि लंबाई यह दूर्षिक नाली कि लंबाई काता है, figure में ज इसका हैंदी आप समय लीजिए ध्यान दीजिए अज फस्ट कहिएगा हगोलिय दुरदर्शी एक धातों की मली में दो अभिसारी लेंसों को एक ही मुख्याच पर बिवस्तित करके बनाया जाता है जो लेंस वस्तु की ओर होता है उसे हम अभिद्रिशक लेंस कहते हैं लेकिन जो लेंस नेत्रे की ओर होता है उसे हम अभिद्रिशक लेंस कहते हैं अब दिरिशक लेंग्स के एक बिंदू पर नियत रखा जाता है, लेकिन नेत्रे लेंग्स को इस्क्रू की साहता से आगे फिस से खुष्टाया जा सकता है, एक फिगर हम लोग बना चुके हैं, अब सिधे वर्किंग लिखे रैस देंगे, और वर्किंग लिखे रैस देंगे के यहाँ पर लिखेंगे, चिह करा लिखेंग लिखेंगे, और भी लेखेंगे को अब्जेत पर लिखेंगे, अबसी को इससे देंग्स को इससे देंगे रखा जाता हैं के लिखेंगे। इसका हेंदी समय लेते हैं मान लिया की खगोले दूर दर्सी का अभी दृषय का मनेट्रे लेंज का परकास के नेक्रम सा O और E है चुकि दूर दर्सी का अपयोग दूरस्टी स्थित वस्तू का सपस्टू से देखने में किया जाता है इसलिए मान लिया की दूरस्टी स्थित वस्तू से आरही समनांतर परकास की खिर्णे वह निश्ट मुख्य अच के साथ अलखा कोल पर आप्तित होती है और विद्रिश्यक लेंज अपकरतन के बाद दुरस्टी स्थित वस्तू का प्रतिवीम वास्ति कुल्टा एवं वस्तू के एकुलना में बहुत छोटा बनता है अब ध्यान दिजए विद्वी पर बनता है जो नेत्रे लेंज के लिए काल्पिनी बस्तू की तरह ब्योहार करता है ध्यान दिजएगा यहाँ पर मैं लिखाओं के नाव ता आब नेत्रे लेंज को इस तरह से विवस्तित किया जाए कि प्राप प्रतिवीम जो A-B है वो नेत्रे लेंज के फोकस परिस्तित हो जाए ताकि अंटिन प्रतिवी मनंद पर बन जाए और दुरदर्सिक इस विवस्था को ही शमान द्रिष्टी के लिए फोक्सित या समायोगन कहा जाता है रेकिन आब पुना नेट्रे लेंज को इस तरह से विवस्थित किया जाए कि जो ए भी प्रतिवीन ताप्त हुआ है वो नेट्रे लेंज के फोकस और परकास के जो जाए ताकि प्रतिवीन काल्पिनिक सिधा और आवर्धित बन जाए अता और अस्पर्श जरस्थान की निम्तम दूरी पर बन जाए इससे दुरदर्सिक इस विवस्था को ही अस्पर्श जरस्था की निम्तम दूरी के लिए फो और यहां आई लेंस के लिए वर्स्तु के दवरा बना कोड़ दोना बराबर होगा क्योंकि जैसे कि महां लिए यह सूरज को आप देख रहे हैं तिला अतुस देखिए चैन देखिए लग्रवाग एंगल सेम बनेगा बहुत दूर है सूरज इसलिए आई अब इसलिए यहां देखिए बाबर एंगल सेम चैन बठन देखिए अलब सेम बनेगा एंगल सेम बनेगईल उबदेखि दूर। एक जगह यहां से यहां, BE नापे हैं, और एक जगह नापे हैं, O से ले करके कहां तक बी तक बी, तो बी तो ठीक है, A1, B1 और AB, एक ही से न लिखा है, यहां पर देख लिजिए, बी ओभी लिखाँ एभी एभी cancel हो गया तेम बराबर क्या हो गया ओभी बटा में बी अब नली की लंबाई जोड़ देना होता है जोनों के बीच के दुरी को तो OE पर फुल दुरी OE है तो OE को क्या लिख सकते हैं OE पलस बी जोड़ देजाए OE आ जाएगा जब बस्तु भी रखा जाएगा फोकस पर अब्जेक्ट लेंज के और पर्ती बीम भी बराबर एपो ले लिया जब यहाँ फोकस पर रखियागा तो न पर्ती बराबर एपो ले लिया हे एमान बराबर यहां भ हेलू पुट कर दिया देखिए हां पर क्या डियान हर्द बर अ न è हे भर थे भर रेके हरां धान से लिखान होगा तो व SAP लुट कर दिया तो हम בהलुट पुट कर दिया तो हो गिया मोण भराबर एफो बराबर एफो बराबर एफो पर पलस e it केस तुम्हाद है वेण आपजेक्टी जाट दोरी पर निस्ट्रा है लेकिन पर्तिवीं कहाँ पर है अनन्द पर है तो अब कुछ दोरी पर ही तो पर्तिवीं धी कुछ दोरी पर बनेगा धिवो मां लिए और अनन्द पर बन ले गाए तो फिर वह अब यहांने केस पोर एंड लास्ट है, जो कि सबसे इंपोर्टेंट है, सबसे फैरेमंड है, यहांने केस परोद्ट है, लेकिन एक एड अधू इंपिनिटी आड लेडीगी, जब वस्तू अनन पर हो, और फ़र्टीजी पर बनेगा, फर्स्ट अनन पर है, तो फोकस्वर बनेगा ठीकिए, और हम चाहते हैं कि ल्डीडीवी पर थाकिए, तो ब्सक्र था लेडीवी बर् लिए पर आइलेंस के लिए अंतिन प्रतिविए में आप कहां चाहते हैं स्परस्टरसं की मिलते में दोड़ी तो भी बराब डी हो गया फर्मूला लगा दीजिए लेंस फर्मूला इतना हो गया भी के जगए इतना बैटा दिया फो बटा में इव एफो के एफो ज्यों कते हैं लिख दिया और यहां वन बाई एफी प्लस डिया इसको वैलू डाल दिया अब ध्यान दीजिए मैंने क्या किया कुछ नहीं किया एफी कॉमा ले लिया ते एफी यहां बहार आ गया ते है एफो बटा एफी हो गया और एफी यहां बहार आ गया तो उपर में अंस में रख दिया ते एफी एफी कट के चुप चाप जियों कते हैं उतना बच जाएग और कोई भी दिकत होगा हम लाइब आएंगे उसमें आप लोग हमसे प्रॉब्लम पूछेंगे किसी को कोई समस्या नहीं होगी और यह कम्प्लीट कर लिजिएगा तापकर गैलेलियो टेलियो इसको पस्तोर आओरे शेवा इतना ही शबी को धन्यवाद